गुर्मान एक्सुडेंट्स आज आपको क्लास फोर की चौथी कच्छा की हिंदी की बुक प्राहने जा रहा हूँ पाठ पाँच कदम का पेण पाठ पाँच कदम का पेण इसकी कवित्री कवन है सुभर्दरा कुमारी चौहान कविता प्रवेश बच्पन के दिन बहुत सुहावने होते हैं ना खाने की चिंता ना कमाने की फिक्र मा की ममता की च्छाओं में पलना नीद आने पर उसकी गोद में सिर रह कर सो जाना रोध होकर अपनी बात मनवा लेना इस कविता में बालक की ऐसी ही छवी का चित्रांकन किया गया है यह कदम का प्रव अगर मा होता जमना तीरे मैं भी उस पर बैठ कनया बनता धीरे धीरे ले देती यदि मुझे बासुरी तुम दूपैसे वाली किसी तरह नीचे हो जाती यह कदम की डाली बच्चा अपनी मा से अपनी इच्छा ब्यक्ट करते हुए कहता है कि मा यह कदम का पेड अगर जमना के तट पर होता तो मैं भी इस पेड़ पर इस कदम के पेड़ पर बैठ कर कनया बनता ले देती यदि तुम बासुरी ले देती मुझे बासुरी तुम दूपैसे वाली यदि तुम मुझे दूपैसे की बासुरी खरिदेती और किशी तरह नीचे हो जाती यह कदम की डाली और यह कदम की डाली किशी भी तरह नीचे हो जाती यह कदम का पिर अगर मा होता जबना तेरे मैं भी उस पर बैठ कनहिया बनता धीरे धीरे ले देती यदि मुझे बासुरी तुम दू पैसे वाली किशी तरह नीचे हो जाती यह कदम की डाली तुम्हें नहीं कुछ काता पर मैं चुक्के चुक्के आता उस नीची डाली से अम्मा उचे पर चढ़ जाता वही बैठ फिर बड़े मजे से मैं बासुडी बजाता अम्मा अम्मा कह बंसी के स्वर में तुम्हें बुलाता तुम्हें नहीं कुछ कहता पर मैं चुक्के चुक्के आता उस डाली उस नीची डाली से अम्मा उंचे पर चढ़ जाता लड़का अपनी मा से एक्षा ब्यक्त करते हुए क्या कहता है कि मैं तुमको कुछ न बता कर चुक्के चुक्के आता और उस नीची डाली से अम्मा उं सुन मेरी बंसी को मा तुम इतनी खुस हो जाती मा तुम मेरी बंसी को सुन करके इतना खुस हो जाती कि मुझे देखने काम छोड़ कर तुम बाहर तक आती मा मेरी बंसी के आवाज को सुन करके तुम इतना खुस हो जाती कि अपना काम छोड़कर तुम घर के बाहर तक आती, तुमको आता देख बास्फुरी रख, मैं चुप हो जाता, पतो में छिप कर, धीरे से फिर बास्फुरी बजाता, गुस्सा होकर मुझे डाड़ती, कहती नीचे आ जा, सुन मेरी बंसी को मा तुम इतनी खोष हो जाती मुझे देख काम छोड़कर तुम बाहर तक आती तुमको आता देख बासुरी रख मैं चुप हो जाता बाला क्या करता है कि मा जब मैं तुम बाहर तक आती और तुमको मैं आता देखता तुम बासुरी रहकर मैं चुप हो जात और फिर पत्तों में छिपकर धीरे से बासुरी बजाता गुसा होकर मुझे डाड़ती तब जब मैं पत्तों में छिपकर बासुरी बजाता तब मां गुसा होकर तुम मुझे डाड़ती और क्या कहती डाड़ते हुए मुझे कहती नीचे आजा नीचे आजा पर जब मैं न उत नीचे उत्रू मेरे भाईया तुम्हें मिठाई दूंगी नए खिलाओंने माखन्मिस्री दूद्मलाई दूंगी आज यही तक अब आप अपनी कॉपी खोलने और कॉपी के ऊपर क्या करेंगे आज की डेट डालेंगे सेप्टेमबर 29, 2020 पार्ठ पाँच कदम का पेड़ 10 सुभात्रा कुमारी चौहान कवित्री का नाम क्या है सुभात्रा कुमारी चौहान आज की तारिक डालने, पाठ पाच लिख ले, कदम का पिर्ण सुभदरा कुमारी, चौहान, यहां से यहां तक आप लिख ले, मैं रुका हुआ हूँ क, निम लिखित प्रस्नों का उत्तर दीजी प्रस्न एक, बालक किस चीज पर बैठ कर कनहिया बनना चाहता है उत्तर, बालक जमना तर्ट परिस्थीत, कदम के पिर्ण पर बैठ कर कनहिया बनना चाहता है यहां से आप यहां तक लिखेंगे, मैं रुका हुआ हूँ प्रसंदो, बालक अपनी माँ से क्या खरदने के लिए कहता है उत्तर, बालक अपनी माँ से दो पैसे वाली बासुरी खरदने के लिए कहता है यहां से आप यहां तक लिखेंगे, मैं रुका हुआ हूँ नेक्स्ट, प्रसंदो तीन, बालक बनसी के उस्वर में किशे बुलाना चाहता है बालक बनसी के उस्वर में किसे बुलाना चाहता है, उत्तर, बालक अपनी माँ को बनसी के उस्वर में बुलाना चाहता है प्रस्न चार, बनसी के उस्वर का माँ पर क्या प्रभाव पढ़ता है, प्रस्न आचक्चिन बंसी की स्वर का मा पर क्या प्रभाव पड़ता है उत्तर बंसी की स्वर को सुन कर मा खुस हो जाती और अपना काम छोड़ कर बाहर तक आती प्रस्थ तीन प्रस्थ चार आप यहां तक लिखेंगे मैं रुका हुआ हूँ आगे प्रस्थ पांच मा को आता देख बालक क्या करता कोशन मार्थ मा को आता देख उत्तर मा को आता देख बालक बासुरी रह कर चुप हो जाता तथा पत्तों में छिपकर धीरे से फिर बासुरी बजाता मा को आता देख बालक बासुरी रख कर चुप हो जाता तथा पत्तों में छिपकर धीरे से फिर बासुरी बजाता प्रस्न छे गुसा होकर मा बालक को डाड़ते हुए क्या कहती गुसा होकर मा बालों को डाड़ते हुए कहती डाड़ते हुए कहती नीचे आजा दो कामा से यहां से यहां तक घरेंगे और खड़ी पाई यहां से यहां तक आप लिखने में रुका हुआ हूँ नेक्स्ट जब बालक नीचे नहीं उतरता तब मा बालक से हसकर क्या कहती प्रस्वाचक चिन उतर जब बालक नीचे नहीं उतरता तब मा बालक से हसकर कहती मेरे मुन्ने राजा नीचे उतर आओ मेरे भईया मैं तुम्हें मिठाई दूंगी मैं तुम्हें नए खिलवने माखन मिसरी दूद मलाई दूंगी जब बालक नीचे नहीं उतरता तब मा बालक से हसकर कहती मेरे मुन्ने राजा नीचे उतर आओ मेरे भईया मैं तुम्हें मिठाई दूंगी मैं तुम्हें नए खिलवने माखन मिसरी दूद मलाई दूंगी यहाँ से यहाँ तक आपको लिखना है मैं रुक रहा हूँ आप अपना होमाक सुनने गरिह कार सुनने आपका होमाक क्या रहेगा आज 127 मैं प्रसन उतर करवाया हूँ यह आपको अपनी कौपी में लिखना है और लिखने के 50 प्रसन के उतर को लर्ण करना है मातरा पर ध्यान देते विलर करना है आज की लिए बस इतना ही बाकी आपका नेक्स टान पर अपने समय का शही पर्यूख करें प्रसन चित रहें खुश रहें और माता पिता की आगया का पालन करें देट सॉल